गुड मॉर्निंग दोस्तों, माई सेल्फ Kaushalendra Singh. मैं अपने यूट्यूब चैनल में सभी शिक्षक बंधुओं का बहुत बहुत स्वागत, हार्दिक अभिनंदन करता हूं। खासकर आज मिशन प्रेरणा प्रश्नोत्तरी के क्रम में आ, हम लोग कुछ क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे और उनका आंसर जानेंगे। सबसे पहले यहाँ पर आपके स्क्रीन पर दिख रहा है जो पहला क्वेश्चन यहाँ पर है कि शिक्षण संग्रह हस्त पुस्तिका में निम्न में से किसका उल्लेख है। तो यहाँ पर तीन ऑप्शन दिए हुए हैं कि बच्चों के चिन्हांकन, वर्गीकरण एवं विभिन्न शिक्षण तकनीकियों का उल्लेख, ये पहला ऑप्शन है। दूसरा है कि रुचिकर एवं प्रभावी कक्षा शिक्षण हेतु योजना निर्माण व अन्य शैक्षिक सामग्री का उल्लेख। तीसरा है प्रारंभिक स्तर पर भाषा एवं गणित विषय के कक्षा शिक्षण के रोचक तरीकों का उल्लेख। तो यहाँ पर जो सही आंसर है वो सेकंड आंसर बिल्कुल राइट है कि रुचिकर एवं प्रभावी कक्षा शिक्षण हेतु निर्माण व अन्य शैक्षिक सामग्री का उल्लेख, बिल्कुल राइट आंसर है ये। इसके अलावा जो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आपके स्क्रीन पर है वह है एक शिक्षक बाल संसद में प्रधानमंत्री एवं उप उप प्रधानमंत्री के चयन में निम्न में कौन सी प्रक्रिया अपना सकता है। तो यहाँ पर जैसा आप देख रहे हैं कि पहला ऑप्शन दिया हुआ है कि प्रधानमंत्री एवं उप प्रधानमंत्री के दोनों पद बालिकाओं को दे। दूसरा है कि दोनों पदों में से एक चयन बालिका का अवश्य करे। और तीसरा ऑप्शन है प्रधानमंत्री एवं उप प्रधानमंत्री जैसे महत्वपूर्ण दोनों पद बालकों को दे। और चौथा और अंतिम जो ऑप्शन है वह है प्रधानमंत्री का पद स्वयं अपने पास रखकर उप प्रधानमंत्री का पद बालक या बालिका में से किसी को दे दे। तो इसमें जो सही आंसर है वह है दोनों पदों में से एक चयन बालिका का अवश्य करे। इसका जो बी आंसर है वो बिल्कुल राइट है। अब हम अगले प्रश्न की बात करेंगे। जैसा यहाँ पर दिया हुआ है, शिक्षण संग्रह हस्त पुस्तिका में किस योजना के बारे में विस्तार से बताया गया है। तो यहाँ पर दो ऑप्शन दिए गए हैं, एक तो शिक्षण योजना और दूसरा पाठ्य योजना। तो जिसका सही आंसर है वह है शिक्षण योजना, बिल्कुल राइट आंसर है ये। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। यहाँ पर जैसा आप देख रहे हैं स्क्रीन पर कि शिक्षिका रीता का मानना है कि कक्षा तीन से पाँच में कक्षा शिक्षण के दौरान बच्चों के लिखित और मौखिक कार्यों के लिए अनुपात रखना आवश्यक है।
जबकि शिक्षक मीता का मानना है कि कक्षा तीन से पाँच में इसके लिए यह आवश्यक नहीं है कि लिखित और मौखिक कार्य में कोई अनुपात होना चाहिए। निम्न में से सही विकल्प चुनिए। तो यहाँ पर आप दो ऑप्शन देख रहे हैं। पहला ऑप्शन है शिक्षक मीता सही है, क्योंकि छोटे बच्चों में प्रतिदिन लिखित मौखिक कार्य में अनुपात बनाना उचित नहीं रहता है। दूसरा ऑप्शन है शिक्षिका रीता सही है, क्योंकि बच्चों के संपूर्ण विकास के लिए ऐसा करना जरूरी है। तो इसमें ये जो दूसरा ऑप्शन है बिल्कुल राइट है, जिसमें लिखा हुआ है कि शिक्षिका रीता सही है क्योंकि बच्चों के संपूर्ण विकास के लिए ऐसा करना जरूरी है। अब हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। तो यहाँ पर जैसा आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि अनामिका गणित की परीक्षा में सौ में से अस्सी अंक प्राप्त करती है। यह है, दो ऑप्शन दिए हुए हैं, एक मूल्यांकन है और आकलन है। तो यहाँ जो सही आंसर है वह है आपका मूल्यांकन, एवाल्यूएशन, बिल्कुल राइट आंसर है। उसके अलावा एक चीज़ और आप ध्यान रखें इसमें कि अब देखिए यह ये जो क्वेश्चन है आपके सामने कि हस्त पुस्तिका में शैक्षिक नवाचारों के बारे में पढ़कर आपने क्या समझ बनाई, सही विकल्पों का चयन करें, एक से अधिक विकल्प चुन सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए चार ऑप्शन आपके सामने हैं और सबसे पहला ऑप्शन पढ़ेंगे, यह एक प्रक्रिया है जिसमें शिक्षक अपने विचारों में परिवर्तन लाता है। दूसरा है कि इसकी एक अनिवार्य शर्त होती है, इसके प्रयोग से बच्चों का सीखना सुगम होता ही होता है। उसके अलावा जो थर्ड इसमें ऑप्शन है, शिक्षक अपनी शिक्षण प्रक्रियाओं में बदलाव लाता है ताकि बच्चों को सीखने में लाभ मिले। और जो तीसरा है वह जो लास्ट है, अंतिम है, ऐसी कोई अनिवार्य शर्त नहीं है कि बच्चों का सीखना सुगम हो ही, बस वो कुछ अलग हो और कुछ आकर्षक लगे। तो इसमें जो जो सही विकल्प लग रहे हैं मुझे, तो यहाँ पर ये जो सेकंड ऑप्शन है, जैसा आप देख रहे हैं, सेकंड ऑप्शन भी सही मुझे लग रहा है, है भी, और ये दूसरा भी और ये तीसरा भी। हम पहले को विकल्प के रूप में नहीं चुन सकते हैं, अगर चुनने की बात हो तो हम इन तीनों को चुन सकते हैं। तो अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन के बाद आगे बात करेंगे। जैसा यहाँ पर दिया हुआ है आपके सामने कि यदि कक्षा में बच्चे दरी या टाट पट्टी पर जूता बाहर निकाल कर बैठें तो ऐसी स्थिति में शिक्षक को क्या करना चाहिए? बिल्कुल सही प्रश्न, बहुत अच्छा और व्यवहारिक प्रश्न है, खासकर शिक्षकों के लिए। तो यहाँ चाहे जूते पहनकर कक्षा शिक्षण करें या बिना पहने ही कोई फ़र्क नहीं पड़ता है उसे। तो ये पहला ऑप्शन है। दूसरा है, कक्षा में चुपचाप जूता पहनकर ही कक्षा शिक्षण करना चाहिए, बस ध्यान रखें कि जूता बच्चों से छूने ना पाए। तो ये दूसरा प्रश्न है, दूसरा ऑप्शन है। तीसरा ऑप्शन है कि कक्षा में एक किनारे जूता निकालकर कक्षा शिक्षण करना चाहिए। दूसरा है कि कक्षा के बाहर, जैसा इसमें बता रहे हैं कि कक्षा के बाहर जूता निकाल कर ही अंदर प्रवेश करके कक्षा शिक्षण करना चाहिए। इसमें जो है बिल्कुल सही आंसर है लास्ट वाला कि कक्षा के बाहर जूता निकाल कर ही अंदर प्रवेश करके कक्षा शिक्षण करना चाहिए, बिल्कुल राइट आंसर है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे कि बाल संसद का गठन किया जाता है। खासकर हमारे सभी शिक्षक बंधु जानते भी हैं, इसमें कोई टफ ये प्रश्न नहीं है। तो यहाँ पर जैसा आप देख रहे हैं, पहला है जूनियर विद्यालय में, दूसरा प्राथमिक विद्यालय में और तीसरा है प्राथमिक एवं जूनियर विद्यालय में। तो यहाँ पर जो सही आंसर है आपका वह है प्राथमिक एवं जान जो जूनियर विद्यालय है उसमें है, primary and junior both schools में बाल संसद का गठन किया जाता है। अब हम आगे बात करेंगे जो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, जैसा आप देख रहे हैं, आजकल बाला पर बी ए एल ए पर कार्य करने की आवश्यकता बताई जा रही है। आखिर इसका अर्थ क्या है, इसका भी हमारे शिक्षक भाई बंधु बहुत अच्छे से इसका आंसर जानते हैं। और यहाँ पर जो पहला ऑप्शन दिया गया है, प्रत्येक बच्चे को आकर्षक किताबें व अन्य सामग्री जो है उपलब्ध कराना है। तो यहाँ पर जो आप इसमें सेकंड ऑप्शन देख रहे हैं कि बच्चों को बाला मूवी दिखाकर जागरूक किया जाना, और जो थर्ड इसमें ऑप्शन है वह है विद्यालय भवन को आकर्षक भौतिक एवं शैक्षिक परिवेश देना। तो यहाँ पर आप जो स्क्रीन पर देख रहे हैं, जो तीसरा ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर है कि विद्यालय भवन को आकर्षक भौतिक एवं शैक्षिक परिवेश देना। तो ये बिल्कुल राइट आंसर है। अब हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। यहाँ पर जैसा आप देख रहे हैं कि निम्न में से कौन सी विशेषता अधिगम परिणाम तालिका से संबंधित है, चुनें। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं तो पहली इसमें पहला जो विकल्प है, ऑप्शन है, वह है कि शिक्षक इन तालिकाओं में दर्ज दक्षताओं का उपयोग बच्चों के सतत आकलन से प्राप्त नतीजों को दर्ज करने के लिए करेंगे। जो दूसरा ऑप्शन है इसमें वह है कि ये ये तालिका प्रत्येक कक्षा में विषयानुसार शिक्षकों द्वारा प्रदर्शित की जाएंगी। और जो थर्ड है वह है इसमें विभिन्न विषयों की अपेक्षित दक्षताओं का विवरण है व इसके सापेक्ष बच्चों की वास्तविक स्थिति प्रदर्शित करने का प्रावधान है। तो इसमें जो पहला ऑप्शन दिया है वो भी राइट है कि शिक्षक इन तालिकाओं में दर्ज दक्षताओं का उपयोग बच्चों के सतत आकलन से प्राप्त नतीजों को दर्ज करने के लिए करेंगे। और जो दूसरा है कि ये तालिका प्रत्येक कक्षा में विषयानुसार शिक्षकों द्वारा प्रदर्शित की जाएंगी। और जो थर्ड ऑप्शन इसमें दिया है कि इसमें विभिन्न विषयों की अपेक्षित दक्षताओं का विवरण है व इसके सापेक्ष बच्चों की वास्तविक स्थिति प्रदर्शित करने का प्रावधान है। तो ये खासकर ये तीनों ही ऑप्शन इसमें सही हैं। तो आज खासकर हम लोगों ने करीब 10 क्वेश्चन मिशन प्रश्न मिशन प्रेरणा प्रश्नोत्तरी में हल किए। आगे भी आने वाले समय में मिशन प्रेरणा प्रश्नोत्तरी और आधारशिला या ध्यानाकर्षण से संबंधित जो भी क्वेश्चन आते रहेंगे, हम आप मिलकर उनका डिस्कस करेंगे, उनका सलूशन निकालेंगे। अगर किसी प्रकार की त्रुटि हो तो उसके लिए ज़रूर मैं क्षमा चाहता हूँ। तो मेरे वीडियो को ज़रूर आप सब लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और अपना आशीर्वाद दें, जिससे मैं मोटिवेट होकर आपको और अच्छे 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 से अच्छे खासकर इससे संबंधित वीडियोस देता रहूं। और आने वाले समय में आपको खासकर लेसन प्लानिंग से संबंधित वीडियोस भी मैं आपको दूंगा। तो मेरे चैनल को आप सभी लोग बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस करें, जिससे आपको मेरे नए वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।
We're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever.